नमस्कार, RK dangi चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप भी UP ITI Instructor के सिलेबस का वेट कर रहे थे कि कैसा एग्जाम पैटर्न होगा या यूपी में या उत्तर प्रदेश में आईटीआई अनुदेशक के सिलेबस का आपको पाठ्यक्रम का इंतज़ार था, तो उसका अपडेट आ चुका है। कैसे परीक्षा में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्या-क्या सिलेबस होगा, इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। जो सिलेबस होगा उसको पढ़ें कहाँ से और किस तरीके से आप तैयारी करें जिससे कि आप आईटीआई में इंस्ट्रक्टर बन सकें या अनुदेशक बन सकें। लेकिन चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर दें। हम आपकी पूरी हर एक अपडेट, सिलेबस हो, एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करनी है, कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, हम सारी चीज़ें पे वीडियो आगे लेके आते रहेंगे। लेकिन चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम सिलेबस पे आ जाते हैं, सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं। देखिएगा आप, आज ही का नोटिस है, नोटिस बोर्ड पर देखिएगा ग्यारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। ये जो देखिएगा मैंने जो क्लिक किया इस पे, जो सबसे ऊपर दिख रहा है ना नोटिस बोर्ड के जस्ट नीचे, ठीक है, तो ये इसमें हम देखिएगा मैंने थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया है। ये जो दिख रहा है आपको, ये अगर हम इसकी बात करें, ठीक है, तो इसमें जो मैंने बताया था आपको नोटिस, अगर उस पर हम क्लिक कर दें तो ये एकदम से निकल के आएगी जानकारी। जैसे मैंने अभी क्लिक किया तो ये जो सिलेबस है इसमें आप देख लीजिए, जो सिलेबस जारी किया है, कुछ चेंजेस भी किया है उन्होंने परीक्षा में। जैसे पहले आप जो परीक्षा देते रहे हैं वैसे नहीं होगी परीक्षा। देखिएगा आप, कुछ संदर्भ उन्होंने लेटर का हवाला भी दिया है। 2015 के बाद वैकेंसी आई नहीं है। 2016 में कुछ विज्ञप्ति जारी हुई थी 30 व्यवसाय के लिए, 28 व्यवसाय के लिए पाँच सौ उनसठ पद थे। फिर 2016 में 30 व्यवसाय के लिए 293 पद पर विज्ञापन ऑनलाइन आमंत्रण किए गए थे। तो ये 15 और 16 वाली जो वैकेंसी थी, उन्हीं वैकेंसी को लेके पूरा उन्होंने एग्जाम से लेके देखिएगा साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू का उन्होंने साफ-साफ मना कर दिया कि इस बार इंटरव्यू होगा नहीं। बाकी जो योग्यता वाली बात है, योग्यता के जो मार्क्स हैं, आपकी एलिजिबिलिटी है, वो यथावत रहेगी पूर्व की भांति। देखिएगा, देखिएगा अब आप यहाँ से समझिए, साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू बंद हो गया है, मतलब नियमावली 2017 के अनुसार ये बंद हो गया, इंटरव्यू आपका होगा नहीं। और 30 नवंबर को शासन ने निर्देश जारी कर दिए हैं प्रशिक्षण सेवा योजन, सेवा योजन विभाग के जो भी अनुदेशक पदों के लिए है, पूरा उन्होंने पाठ्यक्रम जारी कर दिया है, परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम, मतलब कि परीक्षा कैसी होगी और सिलेबस क्या होगा, वो पूरा उन्होंने अपडेट कर दिया है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ।
सीधी भर्ती प्रक्रिया मैंने बता दी। अब साक्षात्कारों के अंकों के स्थान पर लिखित परीक्षा की योजना, मतलब अब देखिए इंटरव्यू ख़त्म हो रहा है यहाँ पर। अब हम थोड़ा सा इस पे आ जाते हैं, पहले परीक्षा योजना, एग्ज़ाम का कैसे एग्ज़ाम उनको लेना है। सौ नंबर का आपका पेपर होगा, मतलब सौ क्वेश्चन रहेंगे आपके, और समय दिया जाएगा आपको दो घंटे या एक सौ बीस मिनट, जिसमें कि पहला भाग रहेगा विषयगत ज्ञान, विषयगत ज्ञान का भी सिलेबस दिया है, और दूसरा भाग रहेगा आपका जिसमें कि चालीस क्वेश्चन होंगे और चालीस अंक होंगे, सामान्य ज्ञान रहेगा आपका। मतलब कि पहले जो पहला जो भाग है, फर्स्ट पार्ट है, उसमें आपका विषयगत ज्ञान के साठ क्वेश्चन रहेंगे और उनके एक एक अंक रहेंगे। और दूसरा जो भाग है उसमें मतलब दो पार्ट, दूसरा पार्ट है उसमें सामान्य ज्ञान जनरल नॉलेज के चालीस क्वेश्चन के चालीस मार्क्स रहेंगे, मतलब हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा। लेकिन यहाँ पर विशेष ध्यान देना है आपको, माइनस मार्किंग जरूर होगी, मतलब अगर आप गलत निशान लगाएंगे तो वन फोर्थ मतलब पॉइंट टू फाइव की कटौती होगी। चार क्वेश्चन अगर आप गलत कर देंगे तो एक नंबर आपका कट हो जाएगा, ये ऐसे समझिएगा आप। चलिए अब हम आ जाते हैं पाठ्यक्रम के ऊपर। पाठ्यक्रम में अगर हम बात करें, जो पहला वाला जो बोलेंगे विषयगत, विषयगत ज्ञान में एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, मतलब आईटीआई के अंदर जो भी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का सिलेबस है पूरा का पूरा वही सिलेबस उन्होंने दे रखा है, और पूरा उन्होंने बोल रखा है कितने अंक रहेंगे। अंग्रेजी साक्षरता, पंक्चुएशन, इसमें पंक्चुएशन मतलब full stop, comma, question mark इसका रहेगा, एक वचन बहुवचन, अंग्रेजी की बात चल रहा हूँ, मतलब सिंगुलर प्लूरल हो गया, चेंजेज ऑफ टेंसेज आ गया आपका, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर टेंस, ये सब सारी टेंसेज हैं, इस पर पांच क्वेश्चन रहेंगे। अब हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर का। कंप्यूटर का मतलब सूचना प्रौद्योगिकी साक्षरता, मतलब आईटी लिटरेसी बोलते हैं, ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में पढ़ाया जाता है। इसमें कंप्यूटर की पूरी जानकारी, हार्डवेयर मैं थोड़ा सा डिस्कस करके आपको बता देता हूँ। हार्डवेयर मतलब keyboard, mouse, CPU, RAM, ROM, ये सारी चीज़ें हार्डवेयर में आती हैं। युक्तियों के नाम मतलब इनपुट आउटपुट डिवाइस आपके। कंप्यूटर नेटवर्क मतलब कैसे कनेक्ट करते हैं आप, स्विच हो गया आपका, राउटर, हब, ये सारी चीज़ें। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम आपका एम एस एम एस विंडोज़ है जो आप नॉर्मल यूज़ करते हैं। फाइल फोल्डर, ये सारी चीज़ें एम एस वर्ड पे भी रहेंगे आपके क्वेश्चन, बीस अंक हम बता दें। और इसके अलावा वेब ब्राउज़र, सर्च इंजन क्या होता है, सी सी बी सी सी, ये सारी चीज़ें हमने आपको बता दी। सात Q R A R code को स्कैन करना, वाईफाई का प्रयोग करना, तो ये सारी चीज़ें सात इसमें डिवाइड कर रखी हैं बीस अंक। इसके बाद आते हैं दस अंक जो है पर्यावरण शिक्षा पर, एनवायरनमेंटल एजुकेशन।
इस पर पूरी चीज़ें हैं, ये पूरा उसी का है। फिर श्रम कल्याण कानून, इनको पढ़ना है पूरा हमें क्या क्या चीज़ है। इसके बाद गुणवत्ता प्रबंधन प्रबंधन, इसको बोलते हैं क्वालिटी मैनेजमेंट, ठीक है। इसके भी उन्होंने बता दी है आईएसओ की अवधारणा क्या है, आईएसओ करता क्या है, आईएसओ मार्क होता है ना किसी किसी पे, आईएसओ सर्टिफिकेशन होता है, उसका क्या काम रहता है, वो सारी चीज़ें रहेंगी। इसके अलावा भाग दो या पार्ट टू आ गया सामान्य ज्ञान। तो सामान्य ज्ञान में देखिएगा प्रत्येक उपभाग के पांच अंक हैं, मतलब भारत की संस्कृति विरासत, ये उन्होंने बोल दिया, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ये सारी चीज़ें जो भी उन्होंने बोली हैं, ये इसके प्रत्येक के ये जैसे पहला जो पहला सीरियल नंबर है भारत की सांस्कृतिक विरासत, भारत की कला एवं संस्कृति, इसके पांच अंक रहेंगे। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन ये पहला जो हो गया। दूसरा भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं, इसके भी पांच अंक रहेंगे। ये पूरा जो दूसरा जो पॉइंट है उसमें जितनी भी चीज़ें हैं उसमें से पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सीधा हिसाब है संसदीय कार्य। तीसरा इसी तरीके से इसमें से अब आप स्वास्थ्य एवं प्रतिदिन, ये ये वाली बात हो गई, इसमें से पांच क्वेश्चन हो गए। प्रारंभिक अंक गणित, इसमें से पांच क्वेश्चन हो गए। भिन्न बहुत सरल सा है सिलेबस। सामान्य हिंदी के पांच क्वेश्चन हो गए, सामान्य जागरूकता के पांच क्वेश्चन, प्रदेश से संबंधित मतलब यूपी या उत्तर प्रदेश से संबंधित पांच क्वेश्चन आएंगे। तो आपको करना क्या है, तैयारी अच्छे से करना है। ये आपका एग्जाम पैटर्न, सिलेबस सब मैंने बता दिया है। तो सभी के लिए ऑल द बेस्ट. चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको सही समय पर सही जानकारी मिल सके। इसके अलावा अगर आपकी कोई और क्वेरी है तो कमेंट्स करके ज़रूर पूछें। RK dangi Telegram channel भी ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में देखें हमने अपनी जो भी व्हाट्सअप नंबर है, बाकी सारी डिटेल दी हुई है, वहाँ से आप हमें अलग अलग प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें अपने दोस्तों को, जिससे कि वो भी इस पाठ्यक्रम के अनुसार तैयारी कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।